जो लोग बार-बार अपनी फोटोज को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर डालते रहते हैं, क्या वह सबसे खुबसूरत होते हैं? सुबह सूर्य के रोश्णी में ज्यादा समय बिताने से क्या होता है? क्या हमारा दिमाग इतना शक्तिशाली है कि वह किसी भी बीमारी का इलाज कर सकता है? तो आईए जानते हैं इन सभी सवालों का जवाब Fact No. 1 मनो विज्ञान कहता है अगर आपके मन में किसी बीमारी का थोड़ा सा भी डर है तो आपका दिमाग आपके शरीर में उस बीमारी के लक्षन उत्पन्न कर देगा क्योंकि हमारा दिमाग इतना शक्तिशाली है कि वह किसी बीमारी का इलाज भी कर सकता है और बीमारी पैदा भी कर सकता है Fact No. 2 Psychology के अनुसार जब आप अपना ख्याल रखना शुरू करते हैं तो आप बेहतर महसूस करने लगते हैं और आप आकरशक होने लगते हैं लोग खुद बखुद आपसे अट्रैक्ट होने लगते हैं यह सब मात्र आपसे शुरू होता है Fact No. 3 मनो विज्ञान के अनुसार जब आपका मूड बिना वजह अच्छा नहीं होता तो आप निश्चित तोर पर किसी को मिस कर रहे होते हैं Fact No. 4 साइकोलोजी के अनुसार अधिकतर लोग यह सोच कर अपनी फोटो वैटसैप, फेस्बुक या किसी अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर बार बार डालते रहते हैं कि वह बहुत सुन्दर है, अक्सर वह मानसिक रूप से बीमार होते हैं Fact No. 5 मनोविज्ञान के अनुसार कभी भी एक इनसान से दो बार प्यार ना करें, क्योंकि दूसरी बार आप उसकी यादों से प्यार कर रहे होंगे, ना कि उस व्यक्ती से Fact No. 6 मनोविज्ञानिकों की माने तो सामान्य तोर पर हमारे मस्तिष्क में 6,000 विचार प्रति दिन चलते हैं और इन सभी विचारों में से 80% विचार नकारात्मक ही होते हैं फिर चाहे हम अपने करियर के बारे में नकारात्मक सोच रहे हों या फिर अपने परिवार के बारे में। Fact No.7 सुभ सूर्य के रोश्णी में ज्यादा समय बिताने वालों को स्ट्रेस, डिप्रेशन कम होता है। तो दोस्तो, अब अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और आगे भी आप ऐसी अमेजिंग वीडियोज देखना चाहते हैं, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओनल पर प्रेस कर ले। धन्यवाद।